Hello everyone, very welcome to our channel competitive classes and this is Satyam Parmar. Friends, आज के अपने सेशन में अपन लोग देखने वाले हैं सीटेट जो आपका पेपर हुआ था 2022 में SST के यानी कि सोशल साइंस के पेपर इसमें अपन सॉल्व कर रहे हैं, जो कि पूरे आप लोगों के व्याख्या के साथ रहने वाले हैं। आप लोग इन पेपर्स को सॉल्व कर लेंगे तो आपके साठ नंबर पक्के हो जाएँगे। इससे पहले भी कई सारे पेपर सॉल्व किए हुए हैं, वो आप चैनल पर जाकर के देख सकते हैं। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप इसको सब्सक्राइब कर लेंगे एंड अपने फ्रेंड्स को शेयर जरूर करेंगे, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन इसमें अपन लोग देखते हैं। पहला है, अशोक के अभिलेख किस लिपि में लिखे गए थे? तो जो अभिलेख है, लिपि यानी कि किसी न किसी भाषा में वो लिखे जाते हैं, तो कौन सी भाषा थी, कौन सी लिपि थी इसकी? संस्कृत थी, देवनागरी, ब्राह्मी या फिर तमिल। तो जो अभिलेख थे अशोक के वो लिखे गए थे ब्राह्मी लिपि में। ब्राह्मी में भी लिखे गए थे, अन्य कई दो तीन लिपि और भी थी, उनमें भी इनके अभिलेख लिखे गए थे, जो कि आप लोग व्याख्या में देख पाएँगे कि जो अशोक थे इनके ज्यादातर अभिलेख अगर देखे जाए तो वो ब्राह्मी लिपि में लिखे गए थे। जैसे कि दो अभिलेख मेन है, शाहबाज गढ़ी में एक अभिलेख मिला था, दूसरा जो मिला था मानसेहरा में, ठीक है। यहाँ से जो अभिलेख मिले थे इनका जो लिपि थी वो ब्राह्मी रही थी, और दो और भी अभिलेख मिले थे जो कि खरोष्ठी लिपि में थे, तक्षशिला में, और जो लगमान अब जो आपके लगमान है ये लिखे गए थे अरेमाइक लिपि में, ठीक है। और एक और अभिलेख है सेरे कोना जो कि लिखा गया था, दो इसमें लिपि शामिल थी, अरामाइक और ग्रीक लिपि इसमें शामिल लिखी गई थी, ठीक है। तो इन तीनों को आप लोग याद रखेंगे और आगे बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, पांचवी एवं छठवीं शताब्दी वर्तमान के तमिलनाडु में बड़े स्तर पर खेती करने के लिए यह आवश्यक था कि क्या होना चाहिए वहां पे? सिंचाई के लिए तटबंधों का निर्माण होना चाहिए, भूमि का वनारोपण किया जाए, या फिर जो घास स्थल है उनको हटाया जाए, या फिर अधिकारियों को करों का भुगतान किया जाए। तो तमिलनाडु की बात कर रहा है यहाँ पे, बड़े स्तर पर खेती करने के लिए क्या आवश्यकता था? तो जो सिंचाई थी, सिंचाई के लिए क्या होना चाहिए वहां पे? तटबंधों का निर्माण होना चाहिए। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। व्याख्या आप लोग पढ़ लीजिएगा। आगे बढ़िए, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प मृतकों को उनके सामान के साथ में दफनाए जाने के कारण इनकी सबसे अच्छी व्याख्या है? कौन सा कारण है? मृत्यु के बाद भी जीवन में लोगों का विश्वास था। क्यों दफनाते हैं लोग, इसका कारण पूछा गया है। जैसे किसी के यहाँ पे दफनाए जाते हैं, कोई जलाता है, अलग अलग रीति रिवाज होती हैं, उनके अनुसार इसका कारण पूछा गया है कि क्यों ये लोग जो मर जाते हैं इन लोगों को दफनाते हैं या फिर जलाते हैं। तो उसका कारण क्या था? उन लोगों का विश्वास था कि जो अगर मृत्यु हो रही है किसी इंसान की तो उसके बाद में उसको जीवन अवश्य मिलेगा, अगर हम ये वाले कर्म उसके करते जाएंगे तो ये उसका मेन कारण था। और साथ में ये दिया गया और भी सारे दिए गए ऑप्शंस, इनको भी देख लीजिए, वैसे करेक्ट आपका ये हो जाएगा।
परिवार के सदस्यों को मृतक के सामान की आवश्यकता नहीं थी, या फिर मृतक के सामान का उपयोग करना अशुभ माना जाता था। मृतक की स्थिति और धन को दिखाने के लिए ऐसा किया जाता था। देखिए, ये सारे ऑप्शन सटीक नहीं बैठेंगे, आप लोग ए को लगा करके चलेंगे, ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे ए बी सी तीन कथन दिए गए हैं, कौन सा सही है आप लोगों को इसमें चुनना है। लघु चित्र छोटे आकार के चित्र होते हैं। लघु चित्र आमतौर पर वाटर कलर से कपड़े या फिर कागज पर चिन्हित किए जाते हैं। जो प्राचीनतम लघु चित्र होते हैं ताड़ के पत्तों या फिर लकड़ी के चित्रित किए जाते हैं। लघु चित्र के बारे में यहाँ पे पूछा गया है, तो देखिए लघु चित्र क्या होते हैं, छोटे आकार के होते हैं, पेंटिंग्स होती हैं, छोटे आकार के होते हैं, और इन्हें अपन किससे बनाते हैं, जो आपके वाटर कलर होते हैं आप लोग भी यूज करते होंगे उनसे, और ये किस पर बनाते हैं, कागज पर या फिर अपन लोग कपड़े पर बनाते हैं। ए और बी दोनों सही है। और साथ में ये कह रहा है कि प्राचीनतम लघु चित्र, जो पुराने वाले लघु चित्रों की अगर बात करें तो वो किस पर मिलते थे, ताड़ के पत्तों पर या फिर लकड़ी पर भी चित्र बनाए जाते थे। तो आप लोगों का ऑप्शन जो होगा ए बी सी तीनों ही करेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पे ये ऑप्शन दिया गया है ए में, तो ए आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए, गुरु नानक द्वारा बनाए गए शुरुआती पवित्र स्थान को किस नाम से जाना जाता है? किस नाम से जाना जाता है इनको? बीजक से, खालसा से, धर्मशाला से या फिर लंगर से। गुरु नानक की बात कर रहा है ये, तो गुरु नानक को जाना जाता है धर्मशाला के नाम से, यानी कि डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद में आगे बढ़िए, आर ए और आर को पढ़ना है, इनका अपन लोगों को सही कारण बताना है, क्या कारण है। लगभग 2500 वर्ष पहले कुछ जनपद दूसरों की तुलना में अधिक महत्वपूर्ण हो गए और इनको कहा जाने लगा क्या, महाजनपद इनको कहा जाने लगा। अब इसका कारण बता रहा है ये कि सही तरीके से किलेबंदी की गई, सेनाएं खड़ी की गई और सेनाओं के रखरखाव के लिए एक सही कर प्रणाली यानी कि व्यवस्था इसमें लागू की गई, इसलिए इनको महाजनपद कहा गया। तो ठीक है, महाजनपद क्यों कहा गया, क्योंकि वहां पे बढ़िया तरीके से किलेबंदी हो गई, बढ़िया बढ़िया दीवारें लग गई, मतलब अच्छी खासी सेनाओं के लिए व्यवस्था हो चुकी थी, सेनाएं खड़ी हो चुकी थी, उनके रखरखाव के लिए सही प्रणाली व्यवस्था भी लागू कर दी गई थी, इसीलिए इनको क्या कहा गया, महाजनपद कहा गया था। तो आप लोगों का ऑप्शन कौन सा सही होगा इसमें, ए और आर दोनों सही हो जाएगा और इनकी व्याख्या भी सही हो जाएंगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। निम्नलिखित में से कौन सी नई प्रणाली हॉल्ट मैकेंजी द्वारा तैयार की गई थी? कौन सी प्रणाली की गई थी हॉल्ट मैकेंजी के द्वारा? स्थायी बंदोबस्त, महालवाड़ी, रैयतवाड़ी या फिर अस्थायी बंदोबस्त। तो जो हॉल्ट मैकेंजी थे इनके द्वारा जो बंदोबस्त चलाया गया था वो चलाया गया था महालवाड़ी बंदोबस्त, ये चलाया गया था। ठीक है, इसको व्याख्या देख लीजिए।
महालवाड़ी व्यवस्था ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा 1833 में उत्तर प्रदेश, पंजाब, मध्य प्रदेश इन तीनों राज्यों में लागू की गई थी। राज्यों के नाम याद रखिएगा क्योंकि इसमें नाम चेंज करके दे सकता है। किसने की थी? हॉल्ट मैकेंजी के द्वारा इसका प्रतिपादन किया गया था। भू राजस्व व्यवस्था भारत के 30 परसेंट भूमि पर यह लागू की गई थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। निम्नलिखित में से किस राज्य के केकोल्लार और देवांग समुदाय बुनकरी के लिए प्रसिद्ध थे? किस राज्य के थे? पश्चिम भारत के, पूर्वी भारत के, उत्तर भारत के या फिर दक्षिण भारत के? तो जो समुदाय प्रसिद्ध थे वो दक्षिण भारत के प्रसिद्ध थे। यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए, आपका फिर से क्वेश्चन यहाँ पे असर्शन रीजन का है, ऊपर दिया गया है, इसको देख लेते हैं। पहला कह रहा है ये कि जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस ने महिलाओं के लिए और अधिक स्वतंत्रता व समानता की मांगों का समर्थन किया है, ठीक है। दूसरा बता रहा है इसमें रीजन कि राष्ट्रीय नेताओं ने आश्वासन दिया था कि स्वतंत्रता मिलने पर सभी पुरुष व महिलाओं को वोट डालने का अधिकार दे दिया जाएगा। बिल्कुल यही हुआ था। क्यों इनको समर्थन दिया था? क्योंकि इन्होंने कहा था बाद में कि जो पुरुष और महिला हैं वो दोनों बराबर हैं, वोट देने के अधिकारी रहेंगे। इसीलिए आप लोगों का असर्शन भी ठीक है और इसका जो रीजन दिया गया है वो भी ठीक है। ऑप्शन जो होगा यहाँ पे आप लोगों का फिर से ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। इनमें से कौन सा शब्द सूफीवाद से जुड़ा है? सही विकल्प को इसमें चुनना है। खानका है, रिक्स है, जिक्र है, स्नान है। तो जो आपका सूफीवाद से जुड़ा हुआ शब्द हो जाएगा यहाँ पे आप लोगों को खानका हो जाएगा, रक्स हो जाएगा, रक्स के बाद में आपका जिक्र हो जाएगा। ये तीनों शब्द किसमें आ जाएंगे? सूफीवाद से जुड़े हुए हैं। स्नान सूफीवाद से जुड़ा हुआ नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। और अगर सूफीवाद का जनक पूछा जाए तो वो हो जाएंगे मोइनुद्दीन चिश्ती हो जाएंगे इनके जनक, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। किसने काश्तकार की चाबुक नामक पुस्तक लिखी है? किसने लिखी थी काश्तकार की चाबुक? नारायण गुरु ने, बंदा वंदना शिवा ने, ज्योतिबा ज्योतिराव फुले ने या फिर रामास्वामी नायंकर ने। तो ये जो पुस्तक लिखी गई थी काश्तकार की चाबुक, ये लिखा गया था ज्योतिराव फुले के द्वारा। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़िए। निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता सेनानी जो कि वर्तमान के कर्नाटक से थी, इन्होंने प्रभात फेरियों का आयोजन किया था? किसने किया था? सरोजिनी नायडू ने, अंबाबाई ने, बेगम हजरत महल ने या फिर विजय लक्ष्मी ने। तो ये जो आयोजन किया गया था अंबाबाई के द्वारा इसका आयोजन किया गया था। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। किसका किया था? प्रभात फेरियों का आयोजन किया था, ठीक है। कहाँ से थी ये? कर्नाटक से थी। आगे बढ़िए।
यहाँ पे पहला ऑप्शन ये कह रहा है, प्रांतीय स्वायत्तता के संदर्भ में विचार करना है और सही विकल्प अपन लोगों को चयन करना है। प्रांतीय स्वायत्तता की ठीक है। पहला इसमें कह रहा है ये कि सरकार ने ऐलान किया कि उन्नीस में प्रांतीय विधायिकाओं के लिए चुनाव कराए जाएँगे। दूसरा इसमें कह रहा है ये कि इन चुनावों के परिणाम आने पर 11 में से सात प्रांतों में कांग्रेस की सरकार बनी है। ठीक है तो यहाँ पे आप लोगों को ए और बी में से सही बताना है कौन सा सही हो जाएगा। तो ए और बी दोनों ही यहाँ पे गलत हो जाएँगे, सही हो जाएँगे, सॉरी। ए ए ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाएगा, बाकी के तीनों गलत हो जाएँगे। चलिए आगे बढ़िए। निम्न में से कौन सा कथन भारतीय संविधान के बारे में सही पूछा गया है? भारतीय संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ। ठीक है, इसको आप लोग करेक्ट कर लीजिए। लागू कब हुआ था? 26 जनवरी 1950 को ही हुआ था। इसमें सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार को लिया गया था। सभी भारतीय जो कि 18 वर्ष से अधिक आयु के हैं, उनको वोट देने का अधिकार था। 18 नहीं था इसमें तो इसको आप लोग काट देंगे। ठीक है, सभी नागरिकों को कानून के समक्ष समान माना गया था, ये इसमें करेक्ट है। तो यहाँ पे आप लोगों का ऑप्शन जो सही होगा, ए और सी सही होगा, इस हिसाब से ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़िए। निम्नलिखित में से कौन सा थीमेटिक मानचित्र का उदाहरण है? थीमेटिक का यानी किसी एक थीम पर बनाया जाता है, वो मानचित्र होता है थीमेटिक। तो यहाँ पे भारत का सड़क मानचित्र है, भारत का पर्वतों का मानचित्र, देखिए पर्वतों का दिया गया है, यानी कि इसमें कई सारे पर्वत आ जाएँगे, एक थीम पर नहीं है ये। भारत के राज्यों का मानचित्र, गाँव के खेतों का मानचित्र, ये काफी बड़े बड़े हो जाएँगे। सड़क मानचित्र है जो कि किस पर बनाया जाएगा, एक थीम पर बनाया जाता है, तो ये कैसा हो जाएगा, थीमेटिक मानचित्र हो जाएगा। इस हिसाब से आपका ऑप्शन जो होगा वो ए करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए, ए और आर को पढ़ना है और इनमें से सही विकल्प यहाँ पे चयन भी करना है। कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच वाले क्षेत्र में सबसे अधिक ऊष्मा प्राप्त होती है। इसका रीजन बता रहा है कि ये कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच इनके सभी अक्षांशों पर सूर्य वर्ष में एक बार दोपहर के सिर के ठीक ऊपर होता है, इसीलिए क्या होता है यहाँ पे सबसे अधिक ऊष्मा प्राप्त होती है। तो ए भी ठीक है और इसका जो रीजन दिया गया है वो भी करेक्ट दिया गया है, तो ए और आर दोनों सही हो जाएँगे, साथ में इनकी व्याख्या भी सही हो जाएगी, तो ऑप्शन आपका जो सही होगा वो ए हो जाएगा। आगे बढ़िए, जब ग्रीनविच पर 11 यानी कि सुबह के 11 बजे होंगे तब 9 बजे सुबह के किस देशांतर पर बजे होंगे, यानी कि दो घंटे पहले का माना जा रहा है। तो दो घंटे पहले का बात अगर ये कर रहा है तो यहाँ पे 30 डिग्री वेस्ट हो जाएगा, पश्चिम में हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़िए।
दक्षिणी गोलार्ध के बारे में कौन सा कथन सही है उसका यहाँ पे चुनाव करना है, तो बताइए कौन सा सही है यहाँ पे। दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन ये बता रहा है कि 21 जून को होता है, तो 21 जून को सबसे लंबा दिन होगा तो फिर 22 दिसंबर को क्या होगा? ठीक है, इसको हटा दीजिए। दक्षिणी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन 21 जून को होता है, ये बिल्कुल सही कह रहा है। 21 मार्च व 23 सितंबर को दक्षिणी गोलार्ध में दिन तथा रात की अवधि समान होती है, ये बता रहा है, तो ये भी बिल्कुल ठीक है। यहाँ पे बी और सी ऑप्शन आप लोगों के लिए सही हो जाएँगे, ए को यहाँ पे कट कर देंगे तो ऑप्शन आपका जो सही होगा वो डी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़िए। सेल के एक प्रकार से दूसरे प्रकार में परिवर्तन होने की प्रक्रिया को कहा जाता है सेल निर्माण, सेल चक्र, सेल परिवर्तन, सेल अपघटन। तो इसको क्या कहा जाता है? एक प्रकार से दूसरे प्रकार में अगर कोई सेल है, सेल यानी कि कोई चट्टान है, कोई एक स्थल खंड है, भाग है, पत्थर है, जो भी आप मानना चाहें वो, उसका एक प्रकार से दूसरे प्रकार में परिवर्तन हो रहा है तो इस प्रक्रिया को कहा जाता है सेल रॉक साइकिल कहा जाता है इसको, या फिर सेल चक्र कहा जाता है। ठीक है, आगे बढ़िए। चलिए, महासागरीय जल का लयबद्ध रूप से दिन में दो बार उठना और गिरना, ये कहलाता है क्या? दिन में दो बार क्या आता है आप लोगों को पता है, ज्वार और भाटे आते हैं। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन जो सही होगा वो बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। ज्वार और भाटा ये क्या कहलाता है? महासागरीय जल का लयबद्ध रूप से दिन में दो बार ऊपर उठना और दो बार नीचे गिरना। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। निम्न जो युग्म दिए गए हैं उनका उचित विकल्प का चयन करना, यानी कि इसमें से कोई एक सही है। उत्तरी अमेरिका में ये प्रेयरी बता रहा है, दक्षिणी अमेरिका में डाउन्स बता रहा है, ठीक है, मध्य एशिया में स्टेपी बता रहा है, ऑस्ट्रेलिया में बेल्ट बता रहा है यहाँ पे। तो आप लोगों के दो सही हो जाएँगे यहाँ पे। ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। दो है देखिए आप लोगों का, उत्तरी अमेरिका में प्रेयरी होता है, दक्षिण अफ्रीका में बेल्ट होता है, मध्य एशिया में स्टेपी होता है, ऑस्ट्रेलिया में यहाँ पे डाउन्स होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। निम्नलिखित में से आने वाले सुनामी का पहला संकेत कौन सा होता है? तटीय क्षेत्र पर आता हुआ जल या फिर तटीय क्षेत्र में जल में कमी आती है। देखिए सुनामी जब आता है तो क्या होता है, सबसे पहले जो जल होता है तट का वो पीछे की ओर लौटता है, यानी कि समुद्र की तरफ में जाता है, फिर एकदम से लहर बन के बाहर की ओर में आता है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन जो सही हो जाएगा वो बी होगा।
प्राकृतिक वनस्पति तथा वन्य जीव हमें कहाँ पे मिलते हैं? कहाँ पे मिलेंगे आप लोगों को पता है स्थल मंडल में, जब जल जलमंडल में, वायुमंडल में या फिर जैव मंडल में। प्राकृतिक वनस्पति की बात कर रहा है वन्य जीव की बात कर रहा है तो ये आप लोगों को बायोस्फीयर रिजर्व में मिलते हैं जैव मंडल में देखने को मिलते हैं। बी डी ऑप्शन करेक्ट है। भारत के ठंडे रेगिस्तान से होकर कौन सी प्रमुख नदी बहती है? ठंडे रेगिस्तान से पूछी गई है, कौन सी नदी बहती है? ब्रह्मपुत्र है, गंगा है, यमुना है, सिंधु है। तो अगर इसमें देखा जाए ठंडे रेगिस्तान यानी कि रेगिस्तान कहाँ पे आप लोगों का लद्दाख में बोला जाता है तो यहाँ से बहने वाली नदी सिंधु हो जाएगी, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बाकी का अगर देखा जाए तो सभी ठंडी जगह से ही होकर के निकलती है, लेकिन ये स्पेशली भारत का पूछा गया है तो सिंधु हो जाएगी। निम्नलिखित का मिलान करना है, उनका उचित विकल्प का चयन करना है। चलिए राज्य दिए गए हैं, उनके परमाणु ऊर्जा केंद्र दिए गए हैं। तमिलनाडु में आप लोगों को देखने को मिलेगा कलपक्कम, यानी कि ए का सेकंड हो जाएगा। महाराष्ट्र में आप लोगों को तारापुर देखने को मिलता है। उत्तर प्रदेश में आप लोगों को नरोरा देखने को मिलेगा और कर्नाटक में कैगा देखने को मिलेगा। तो ऑप्शन यहाँ पे आप लोगों को करेक्ट हो जाएगा, यहाँ सी होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। नीचे दिए गए कथनों में से सही विकल्प को यहाँ पर चयन करना है। अलवण जल का केवल एक परसेंट उपलब्ध प्राप्य है तथा मानव उपयोग हेतु उपयुक्त है। बी इसमें असर्शन बी बता रहा है ऑप्शन कि अलवण जल पृथ्वी पर सबसे उपयोगी पदार्थ है, ठीक है। तो ये आप लोगों का क्या है, ए और आर दोनों, ए और बी सही है, लेकिन कोई भी व्याख्या नहीं कर रहा है, तो इसलिए आपका जो क्या हो जाएगा, बी को इसमें आप गलत मान के चलिए, ये पीने योग्य तो नहीं होता है, ठीक है। मूल्यवान वस्तु होती है क्योंकि इससे हम लोग को क्या मिलता है, नमक मिलता है, इसलिए यूजफुल तो है पर पीने योग्य नहीं है। तो ए और बी दोनों सही हो जाएँगे, लेकिन इनकी व्याख्या नहीं है, तो यहाँ पे ऑप्शन जो होगा वो बी करेक्ट होगा। आगे बढ़िए, निम्नलिखित नामों पर विचार करना है। मिल्पा, लदांग, रोका, चीरू, ऊपर दिए गए नाम किससे संबंधित हैं? अगर देखा जाए तो ये कृषि से संबंधित है। कृषि भी कैसी है, जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन यानी कि स्थानांतरित कृषि होती है, इससे ये संबंधित है और विलुप्त प्रजातियों से संबंधित है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़िए। भारत का वर्णन करते हुए किसने अनेकता में एकता मुहावरे का प्रयोग किया हुआ है? किसने है बताइए आप लोग। ऑप्शन इसमें दिए गए हैं महात्मा गांधी, रविंद्रनाथ टैगोर, जवाहरलाल नेहरू, बाल गंगाधर तिलक। तो इसमें ये अनेकता में एकता मुहावरे का जो प्रयोग किया हुआ है वो जवाहरलाल नेहरू के द्वारा किया गया है। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होता है, ठीक है। स्थानीय संचार माध्यम मीडिया क्या होता है?
राज्य समूह द्वारा दूर दराज के क्षेत्रों के लोगों के स्थानीय मुद्दों को कवर करने के उद्देश्य से चलाए जाने वाला संचार होता है, या फिर राष्ट्रीय समूहों द्वारा दूर दराज के क्षेत्रों को लोगों के स्थानीय मुद्दों को कवर करने के उद्देश्य से चलाए जाने वाला संचार है, या फिर स्थानीय समूहों के द्वारा दूर दराज के क्षेत्रों के लोगों के स्थानीय मुद्दों को कवर करने के उद्देश्य से चलाए जाने वाला संचार का माध्यम है, या फिर अंतर्राष्ट्रीय समूह द्वारा दूर दराज के क्षेत्रों के लगभग लोगों के स्थानीय मुद्दों को कवर करने के उद्देश्य से चलाए जाने वाला संचार का माध्यम है। स्थानीय संचार माध्यम मीडिया की बात कर रहा है यहाँ पे, तो आप लोगों का सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्या होता है मीडिया? जो स्थानीय समूह होते हैं उनके द्वारा दूर दूर जो क्षेत्र होते हैं उन लोगों के स्थानीय मुद्दों को कवर करते हैं। क्या करते हैं? लोग दूर दूर रह रहे हैं, उनकी जगह के वहां पे कौन कौन से मुद्दे हो रहे हैं, इन सभी को वो कवर करेंगे और क्या करेंगे, वो उसको प्रसारण करेंगे, मीडिया पर दिखाया जाएगा उन लोगों के बारे में। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और इसके बाद में अपन लोग क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे। भारतीय संघीय व्यवस्था के अंतर्गत निम्नलिखित में से किस विषय पर केंद्र सरकार कानून नहीं बना सकती है? किस पर नहीं बना सकती है? बैंकिंग पर, संचार पर, पुलिस पर या फिर मुद्रा पर। तो देखिए जो केंद्र सरकार होती है वो कानून किस पर नहीं बना सकेगी? पुलिस पर कानून वो नहीं बना सकती है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बाकी की बैंकिंग पर, संचार पर, मुद्रा केंद्रीय पर, इस पर क्या है, ये सभी सरकार के विषय हैं। पुलिस, जेल, स्थानीय सरकार, सार्वजनिक स्वास्थ्य, स्वच्छता, अस्पताल, सार्वजनिक व्यवस्था, ये सभी किसमें आते हैं? राज्य सूची में आते हैं, ना कि केंद्र में आते हैं। ठीक है, इन पर क्या करेगी, राज्य सूची के विषय पुलिस पर केंद्र सरकार कानून नहीं बना सकती है। ठीक है, याद रखिएगा कौन राज्य सूची में आता है, कौन केंद्र सूची में आता है। आगे बढ़िए। भारत में सरकार तीन स्तरों पर काम करती है। इस सिद्धांत को संविधान की भाषा में क्या कहा जाता है? शक्तियों का बंटवारा, प्रतिनिधि लोकतंत्र, संघवाद, जिम्मेदार सरकार। तो ये जो भारत सरकार है इनके तीन स्तर पर ये काम करती है, इनको कहा जाता है क्या? संघवाद कहा जाता है। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए। दादन व्यवस्था एक ऐसी व्यवस्था को संदर्भित करती है जिसमें क्या होता है? दादन व्यवस्था होती क्या है? बुनकर इकट्ठे होकर परस्पर लाभ के लिए काम करते हैं, या फिर बुनकर सूत खरीदने में अपना पैसा लगाते हैं और तैयार कपड़ा इनको सीधे बाजार में बेच देते हैं। तो देखिए सीधे बाजार में तो वो नहीं बेचते हैं। आगे कह रहा है कि कच्चा व्यापारी जो होता है कच्चा माल बुनकरों को देता है और इनसे क्या करता है, तैयार माल प्राप्त करता है। तो आप लोगों ने देखा होगा कभी आप गलियों, जो छोटी छोटी गलियां होती हैं उन घरों में जाओ तो सभी जो लेडीज होती हैं, बच्चे होते हैं काम करने में, कोई ना कोई काम करने में लगे होते हैं। तो उनके पास में क्या होता है, जो व्यापारी होता है, मालिक होता है, वो उनको कच्चा माल दे जाता है और वो ये जो लोग क्या करते हैं इसको तैयार करके उनको देते हैं और बदले में पैसे लेते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आप लोगों का, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
आगे बढ़िए, यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं। निम्नलिखित में से किन कारण या फिर कारणों से ग्रामीण परिवारों में लोग विशेष मौसम में पलायन कर जाते हैं, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह में चले जाते हैं। तो इसका कारण यहाँ पे पूछा गया है, क्या कारण है? ग्रामीण क्षेत्रों में कुछ परिवार ऐसे हैं जो कि बड़ी बड़ी ज़मीन, व्यापार और अन्य काम धंधों पर फल फूल रहे हैं। ऐसा तो नहीं है पलायन करने का कारण, तो इसको हटा देंगे। ठीक है, आगे कह रहा है कि जो खेतिहर मजदूर होते हैं अपनी कमाई के लिए दूसरों के खेतों पर निर्भर रहते हैं, बिल्कुल सही कारण ये बता रहा है। आगे कह रहा है कि साल के हर एक समय उन्हें काम नहीं मिल पाता, इसलिए भी वो पलायन कर जाते हैं। कि आप लोगों ने देखा होगा जो खेती का काम भी होता है वो भी दो से तीन महीने चलता है, फिर कई महीने तक वो ठप रहता है। बारिश के मौसम में ज्यादातर काम बंद रहता है। तो ये क्या करता है, खेती का काम भी क्या होता है, हमेशा नहीं रहता है, हर पूरे साल इनको काम नहीं मिलता है, इसके कारण भी ये लोग पलायन कर जाते हैं, एक जगह से दूसरी जगह ये चले जाते हैं। तीसरा इसमें ऑप्शन बता रहा है कि जो खेतिहर मजदूर होते हैं अपने काम के बदले बहुत पैसा कमाते हैं। ठीक है, ये भी यहाँ पे ऑप्शन ठीक हो रहा है कि जो खेतिहर मजदूर हैं अपने काम के बदले पैसा कमा रहे हैं, इसलिए भी वो पलायन कर जाते हैं। तो बी सी डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है, जो कि आप लोगों के बी ऑप्शन में दिया गया है, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए, किसने कहा था कि मैं यह विचार सहन नहीं कर सकता कि जिस आदमी के पास संपत्ति है वह वोट दे सकता है, लेकिन वह आदमी दिन भर अपना पसीना बहाकर ईमानदारी से काम करता है, वह वोट नहीं दे सकता क्योंकि उसने गरीब आदमी होने का गुनाह किया है। ये किसने कहा है? आप लोगों को पता होगा, महात्मा गांधी के द्वारा ये कहा गया था। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अच्छे से याद रखिएगा, फिर से पूछा जा सकता है। सरकार ने ऐसे कानून पारित किए हैं जो किससे अधिक महिला कर्मचारी वाले संगठन के लिए क्रेच सुविधाएँ प्रदान करना अनिवार्य बनाते हैं। तो कौन से हैं, जो कौन सा कानून हो जाएगा यहाँ पे, पंद्रह है, बीस है, पच्चीस है या फिर तीस है। तो तीस से अधिक महिला कर्मचारियों वाले संगठन है, इनके लिए क्रेच सुविधाएँ प्रदान करना अनिवार्य बनाया गया था, तो डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए, भारतीय संविधान का कौन सा हिस्सा भाग कल्याणकारी राज्य के आदर्श होने की घोषणा करता है? कौन सा हिस्सा करता है? मौलिक अधिकार है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत है, प्रस्तावना है या फिर सातवीं अनुसूची है। तो ये किसके लिए करता है? कल्याणकारी राज्य के आदर्श के होने की घोषणा करता है। तो यहाँ पे आप लोगों के आपके डीपीएसपी यानी कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत हो जाएँगे, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, जो कि भाग चार में आप लोगों को देखने को मिलते हैं संविधान के, ये भी आप लोग याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर के अनुसार मौलिक अधिकारों के दोहरे उद्देश्य हैं, कौन कौन से हैं दोहरे उद्देश्य उनके देख लीजिए।
प्रत्येक नागरिक ऐसी स्थिति में हो कि वह उन अधिकारों के लिए दावेदारी कर सके, या फिर ये अधिकार उस सत्ता एवं संस्था के लिए बाध्यकारी हो जिसे कानून बनाने का अधिकार दिया गया है, या फिर स्वतंत्र भारतीय राज्य के लिए एक मार्गदर्शक के रूप में काम करे, या फिर अधिक सामाजिक और आर्थिक सुधार सुनिश्चित करने के लिए कार्य करें। तो यहाँ पे दोहरी अर्थ दोहरी व्यवस्था के बारे में पूछा गया है। तो ऑप्शन जो यहाँ पर सही हो जाएगा कि जो प्रत्येक नागरिक है, ऐसी स्थिति में हो कि वह उन अधिकारों के लिए दावेदारी कर सके, यानी ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, ये अधिकार हर उस सत्ता और संस्था के लिए बाध्यकारी होने चाहिए जिसे कानून बनाने का अधिकार दिया गया है। तो ए और बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा और ये दिया गया आप लोगों के ऑप्शन ए में, ठीक है। आगे बढ़िए। संसद द्वारा पारित कानून को न्यायपालिका बदलने का अधिकार, यदि वह मानती है कि संविधान की मूलभूत संरचना का उल्लंघन है, कहलाता है क्या? न्यायिक सक्रियतावाद, मूलभूत क्षेत्राधिकार, न्यायिक पुनरीक्षण या फिर अपीलीय क्षेत्राधिकार। तो ये कहलाता है न्यायिक पुनरीक्षण, यानी कि जुडिशियल रिव्यू कहलाता है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए। हाथ से मैला उठाने वाले कर्मियों के नियोजन पर निषेध और उनका पुनर्वास अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे लागू हुआ था। क्यों लागू हुआ था, कारण पूछा गया है। इस क्षेत्र में सफ़ाई कर्मचारी अमानवीय स्थितियों में काम करते हैं, उन्हें अधिक वेतन की मांग और कई शहरों में काम करने से मना कर दिया गया, या फिर इस क्षेत्र में हुए तकनीकी विकास के कारण इसमें लोगों की ज़रूरत नहीं रह गई, या फिर सरकार इस क्षेत्र का निजीकरण करना चाहती थी। यहाँ पे ऑप्शन जो आपका करेक्ट होगा वो ए हो जाएगा। ठीक है, ये क्या करते थे, हाथ से मैला उठाने वाला जो कर्मचारी थे, इनके नियोजन का निषेध और उनका पुनर्वास अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे में लागू हुआ। कारण उसका यह था कि मानवीय गरिमा के खिलाफ था। यह सफ़ाई कर्मचारियों के अमानवीय स्थितियों से छुटकारा दिलाने हेतु बनाया गया था, क्योंकि इस क्षेत्र में सफ़ाई कर्मचारी कैसे थे, अमानवीय स्थिति में काम कर रहे थे। आगे बढ़ते हैं। घरेलू हिंसा से महिलाओं की सुरक्षा हेतु एक्ट प्रभावी हुआ था। कब हुआ था? 2002 में, 2004 में, 2005 में, 2006 में हुआ था। तो यहाँ पे ऑप्शन जो करेक्ट होगा वो 2005 में घरेलू हिंसा से महिलाओं की सुरक्षा के लिए ये कानून पारित हुआ था। अधिनियम बना था 26 अक्टूबर 2006 को। आगे बढ़िए। निम्नलिखित में से कौन से सामाजिक विज्ञान के शिक्षण के समय समानता की चर्चा के उद्देश्य हैं? कौन से हैं यहाँ पे? अधिगमकर्ताओं के साथ गरिमा संबंधित मामलों को संबोधित करना, अधिगमकर्ताओं को प्रत्येक व्यक्ति का सम्मान करने के प्रति संवेदनशील बनाना, या फिर सभी भिन्नताएँ जीवन में अत्यावश्यक है यह समझाना, या फिर संविधान में प्रतिष्ठापित मूल्यों को आत्मसात करवाना। तो यहाँ पे आप लोगों का जो ऑप्शन करेक्ट होगा वो समानता के लिए चर्चा का उद्देश्य पूछा गया है यहाँ पे तो अधिगमकर्ता के साथ में गरिमा संबंधित मामलों को संबोधित करना ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अधिगमकर्ता के प्रत्येक व्यक्ति का सम्मान करने के प्रति संवेदनशील बनाना, ये भी ठीक हो जाएगा। सभी भिन्नताएँ जीवन में आवश्यक है, समझाना, भिन्नताएँ नहीं समझाई जाएँगी, ये आपका नेगेटिव वर्ड हो जाएगा, जिसको आप हटा देंगे। संविधान में प्रतिष्ठापित मूल्यों को आत्मसात करवाना तो डी ऑप्शन भी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो ये ऑप्शन आपके दिए गए हैं डी में तो यहाँ पे आप डी को करेक्ट कर लेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। सामाजिक विज्ञान अध्यापन हेतु अंतःशास्त्रीय उपागम का उपयोग करते हैं। सही विकल्प यहाँ पे चयन करना है। पहला इसमें कह रहा है कि पाठ्यक्रम का अध्यापन पूर्ण हो गया है, इसको सुनिश्चित करना। अनुशासन की सीमा के भीतर सीखने में सक्षम बनाने के लिए करना, या फिर विषय के बीच अंतर संबंधों और अन्योन्याश्रय के वर्णन करना, या फिर एक मिनट, हाँ, या फिर एक ही प्रसंग को सामाजिक विज्ञान के विभिन्न कोणों से देखना। तो यहाँ पे आप लोगों का ऑप्शन जो सही हो जाएगा, विषयों के बीच अंतर संबंधों और अन्योन्याश्रयता को इनका वर्णन करना और एक ही प्रसंग को सामाजिक विज्ञान के विभिन्न कोणों से देखना। सी और डी ऑप्शन आपका डी में दिया गया है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आजीविका पर चर्चा करते हुए सामाजिक विज्ञान की एक शिक्षिका से यह उम्मीद की जाती है कि क्या करना चाहिए, घर के काम पर चर्चा ना करें, सिर्फ पुरुष मजदूर के मुद्दों को प्रस्तुत किया जाए, या फिर केवल नियमित वेतन भोगी काम पर बल दिया जाए, या फिर लोग जिन विभिन्न तरीकों से अपनी आजीविका चलाते हैं उन सभी का ये वर्णन करें। तो यहाँ पर डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बाकी आप ये तो पढ़ने में ही बिल्कुल नेगेटिव है। आगे बढ़िए। श्रेष्ठ विकल्प का चयन करना है जो यह सिद्ध करता है कि क्यों सामाजिक विज्ञान के शिक्षण के समय कक्षा में प्रश्न पूछने के लिए, एक मिनट कहाँ गया, कक्षा में प्रश्न पूछने के लिए बच्चों को प्रोत्साहित करना चाहिए। ठीक है, ये आपके सामाजिक विज्ञान की कक्षा है, इसमें क्या करना चाहिए कि बच्चों को क्यों प्रश्न पूछना चाहिए, यहाँ पर सही ऑप्शन अपन लोगों को चूज करना है। प्रश्न बच्चों की जिज्ञासा को बढ़ाते हैं, ठीक है, आप इसको करेक्ट कर लेंगे। बच्चों को इसका एहसास कराया जा सकता है कि उनमें बुद्धि की कमी है। देखिए, बच्चों पे कोई भी आंच नहीं आनी चाहिए, बच्चों के बारे में कोई भी बुराई नहीं होनी चाहिए। जहां भी बच्चों के बारे में कोई गलत बात आप लोगों को दिख रही है, इनको आप हटा देंगे, क्योंकि बच्चे क्या है, सर्वोपरि हैं। अपन लोग जो टीचर लोग हैं वो बहुत नीचे हैं, बच्चे बहुत ऊपर रखने हैं। इसको काट देंगे। आगे कह रहा है प्रश्न अधिगम को पारस्परिक क्रिया द्वारा आगे की ओर में ले जाते हैं तथा संकल्पनात्मक स्पष्टता की ओर बढ़ाते हैं। ये भी आपका सही हो जाएगा। बच्चे भाषा संबंधी कौशलों के अभ्यास की आवश्यकता को समझते हैं। तो ये भी आप लोगों का डी ऑप्शन करेक्ट है। ए सी डी तीनों हो जाएँगे यहाँ पे करेक्ट, बी को आप लोग काट देंगे। ऑप्शन जो करेक्ट होगा वो सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। और अगर आप लोगों ने अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया, शेयर नहीं किया तो आप वो भी कर देंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फोर्टी फाइव नंबर है। निम्नलिखित में से किनको भारत की सांस्कृतिक विविधता विद्यार्थियों के समझाने में सहायता हेतु अर्थपूर्ण तरीके के रूप में माना जा सकता है? किसमें माना जा सकता है? सांस्कृतिक के भिन्न भिन्न आयामों पर छोटे समूह वाली परियोजनाएँ देना, या फिर सामुदायिक पर्वों पर समूह में परिचर्चा करना, कक्षा में प्रश्न पूछता शिक्षक, या फिर कक्षा विद्यालय में खाद्य उत्सव का आयोजन करना। तो यहाँ पे आप लोगों को पूछा गया है भारत की संस्कृति विविधता विद्यार्थियों को समझाने में सहायता के लिए करना है यहाँ पे। तो यहाँ पे आप लोगों का जो ऑप्शन करेक्ट होगा वो सांस्कृतिक के भिन्न भिन्न आयामों पर छोटे समूह वाली परियोजनाएँ देना, यानी कि ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सामुदायिक पर्वों पर समूह में परिचर्चा करना, बिल्कुल ये भी इसमें शामिल हो जाएगा, ठीक है। और कक्षा में प्रश्न पूछता शिक्षक, देखिए इसमें संस्कृति का कोई भी विविधता नहीं होगी तो आप इसको थोड़ा सा साइड कर लेंगे, इसको हटा देंगे, ठीक है। कक्षा विद्यालय में खाद्य उत्सव का आयोजन करना, खाद्य उत्सव यानी कि सभी तरह तरह के जो किसी के यहाँ पे पराठे बनते हैं, जैसे आप लोगों को पंजाबी लोग हैं उनके यहाँ पे पराठे बनते हैं। अगर आप साउथ इंडियन में चले जाएँगे तो वहाँ पे इंडियन वो इडली सांभर बनते हैं। मतलब जो भी अपने यहाँ पे पूरी सब्जी है, दाल बाटी है, ये सभी फूड का आयोजन करेंगे तो भी क्या हो जाएगा, बच्चे समझेंगे कि अलग अलग संस्कृति में खाने का भी थोड़ा सा उनका अलग अलग होता है। ए बी डी तीनों ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हैं जो कि बी में दिए गए हैं। आगे बढ़िए। सामाजिक विज्ञान की एक शिक्षिका है, विभिन्न विद्यार्थियों को प्राय भिन्न भिन्न कार्य नियत करती है और यह विश्वास करती है कि क्या विश्वास करती है कि बच्चों को एक ही प्रकार का कार्य दिया जाना उन्हें पसंद नहीं आता है, या फिर विद्यार्थियों में व्यक्तिगत भिन्नताएँ होती हैं। बिल्कुल आपका ऑप्शन जो करेक्ट होगा वो यही होगा, क्योंकि जो आप लोग देखा होगा हर एक विद्यार्थी उनका क्या होता है, अलग अलग दिमाग होता है, अलग अलग तरीके से सोचते हैं, कोई भी विद्यार्थी सेम नहीं होता है, ठीक है। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे। सामाजिक विज्ञान के विद्यार्थियों को भारत का विभाजन के विषय में पढ़ाते समय निम्नलिखित में से कौन सा उपयुक्त होगा, कौन सा होगा यहाँ पे बता दीजिए आप लोग। पहला इसमें कह रहा है कि 1940 में जयपुर से प्रकाशित अभिलेखित समाचार पत्र रिपोर्ट को पढ़ना, या फिर राज्यों के पुनर्गठन के पश्चात तमिलनाडु से केरल चले जाने वाले व्यक्तियों के साक्षात्कार के अभिलेख रिकॉर्ड का उपयोग करना। तो यहाँ पे आप लोग साथ ही साथ में ऑप्शंस लगाते जाइए।
पहला यहाँ पे एक तो करेक्ट हो जाएगा, एक ही साथ में यहाँ पे बी की कह रहा है कि साक्षात्कार को कराना है अभिलेख के रिकॉर्ड। देखिए ऐसा नहीं मिलता है तो आप इसको काट के चलेंगे। आगे बढ़िए। 1940 में लाहौर से पंजाब में आए लोगों के साक्षात्कार के अभिलेखन यानी कि रिकॉर्ड का उपयोग करना, तो यहाँ पे भी ये भी ठीक हो जाएगा। गांधी चलचित्र यानी कि मूवी देखना, ये भी इसी में शामिल हो जाएगा आप लोगों का। ए सी डी तीन ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हैं जो कि बी में दिए गए हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि कल्पना करनी है अपन लोगों को सामाजिक विज्ञान की कक्षा में भारत में विभिन्न सरकारों द्वारा दी गई मुफ्त सुविधाएँ, इन पर चर्चा हो रही है। चर्चा में क्या होना चाहिए, यहाँ पे क्या होना चाहिए, क्योंकि सरकार ऐसी गतिविधि में संलिप्त है तो सरकारी स्कूल के शिक्षक के लिए कक्षा में ऐसी चीजों पर चर्चा करना उपयुक्त नहीं होगा, बिल्कुल गलत दिया गया है, नहीं को काट देंगे। आगे पढ़िए। विद्यार्थियों को मुफ्त सुविधाओं के समर्थन या फिर विरोध में अपने विचारों मतों को व्यक्त करने के लिए प्रेरित किया जा सकता है। बिल्कुल बच्चों को उनके विचार रखने चाहिए, इसमें टीचर को भी सहयोग करना चाहिए, ठीक है। आगे कह रहा है कि शिक्षक सरकारों द्वारा मुफ्त सुविधाएँ क्यों दी जानी चाहिए, हेतु प्रमाण साक्ष्य को उपलब्ध कराने के लिए विद्यार्थियों को प्रेरित करेंगे, ये भी बिल्कुल ठीक है, सी को भी आप लोग सही से बना के चलेंगे। शिक्षक भारतीय संविधान की दृष्टि पर आधारित निष्कर्ष निकालने में विद्यार्थियों की सहायता कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर निष्कर्ष भारतीय संविधान ऐसा यहाँ पर कोई भी नहीं चल रहा है, सामाजिक विज्ञान की कक्षा है और छोटे लेवल की है, सिक्स टू एट की है, तो यहाँ पर संविधान संविधान पर उनको निष्कर्ष नहीं निकालना है, तो इसको आप लोग काट करके चलेंगे। ऑप्शन जो सही होगा यहाँ पर डी हो जाएगा, बी और सी यानी कि डी ऑप्शन करेक्ट है। चलिए आगे बढ़िए। मान लीजिए कि सामाजिक विज्ञान का एक शिक्षक वक्तव्य देता है कि भारत में हिंदी बोलने वाले लोगों की संख्या में तीव्र वृद्धि हुई है, ठीक है। सामाजिक विज्ञान की कक्षा में आलोचनात्मक चिंतन कौशलों को प्रोत्साहित करने की क्या संभावनाएँ हो सकती हैं, क्या संभावनाएँ हो सकती हैं बता दीजिए आप लोग। भारत की जनगणना के विभिन्न वर्षों की रिपोर्ट पर विचार करना, साम या फिर जिस सामाजिक विज्ञान के जानकार ने इसे व्यक्त किया है उसे विद्यार्थियों को स्वीकार करने की आवश्यकता है, या फिर इसमें ये कह रहा है कि समाचार पत्रों को रिपोर्ट के आधार पर विद्यार्थियों को प्रतिवाद करना चाहिए, या फिर ऐसे कथन विद्यार्थी में तर्कसंगत चिंतन कौशल का विकास नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों का सिर्फ एक ही ऑप्शन करेक्ट है कि जो भारत की जनगणना की विभिन्न वर्षों की रिपोर्ट पर विचार करना, ठीक है। ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट है ओनली, ए को मान करके चलेंगे। आगे बढ़िए।
नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें रचनात्मक सोच विचारों को उत्पन्न करती है और आलोचनात्मक सोच क्या करती है? उन विचारों की सराहना करती है, उन विचारों को प्रेरित करती है या फिर उन विचारों का मूल्यांकन करती है। देखिए, आलोचना किसमें किया जाता है? जिसमें इवेल्युएट किया जाता है, उन विचारों का मूल्यांकन होता है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए। नेक्स्ट है यहाँ पे पहला असर्शन बोल रहा है ये कि इतिहासकारों ने यह मानना शुरू किया कि स्कूली बच्चे को भारत के सांस्कृतिक और सामाजिक इतिहास से परिचय कराना आवश्यक है। रीजन इसका बता रहा है, बच्चों के लिए राजनीतिक इतिहास पर आधारित इतिहास लिखना एक परंपरागत उपागम है जो विषय में विद्यार्थी की रुचि को कम करता है, यानी कि घटाता है तथा विषय को उनमें अलोकप्रिय बना देता है। तो यहाँ पे आप लोगों के ऑप्शन दोनों ठीक दिए गए हैं और साथ में व्याख्या भी सही है, तो ए और आर दोनों सही हो जाएँगे एंड व्याख्या भी करेक्ट हो जाएगी। चलिए इसी के साथ में आगे बढ़ते हैं। सामाजिक विज्ञान के शिक्षक की भूमिका पर निम्नलिखित कथनों को पढ़ना है और इनका चयन करना है जो सही है। पहला इसमें कह रहा है ये कि सामाजिक विज्ञान की परीक्षा के पश्चात कई विद्यार्थी परीक्षा से उत्पन्न चिंता से मुक्त होने के लिए एक पार्टी में जाते हैं। ठीक है, आगे कह रहा है सामाजिक विज्ञान के कह रहे हैं, ठीक है, एक पार्टी में जाते हैं। वर्ष में परीक्षाओं के प्रेरक परक बनाने से विद्यार्थी में सामाजिक विज्ञान के प्रति रुचि बड़ी है और इसीलिए इसे प्रोत्साहित करना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे ए सही है, बी को ये गलत बता रहा है, लेकिन सॉरी are है, बरसों से परीक्षाओं में प्रेरक बनाने के लिए विद्यार्थियों में सामाजिक विज्ञान के प्रति रुचि बढ़ी है और इसलिए इसे प्रोत्साहन करना चाहिए। देखिए ऐसा इसमें कुछ भी नहीं हुआ है, तो आप लोग ए को सही लगाएँगे कि आप लोग भी करते होंगे कि जैसे ही आप लोगों के पेपर खत्म हुए तो चलिए आज तो हम चैन से सोएँगे, आज तो हम अच्छा अच्छा खाएँगे, बाहर घूमेंगे, कई सारी आप लोग धारणाएँ बना लेते हैं मन में। तो यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा, बी को आप लोग काट देंगे, तो यहाँ पे ऑप्शन जो सही होगा वो सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। पाठ्यक्रम विकल्प विकास के संबंध में निम्नलिखित कथनों को पढ़ना है और उपयुक्त विकल्प है उसका सही का चयन यहाँ पे करना है। तो पहला स्टेटमेंट एक इसमें कह रहा है, सामाजिक विज्ञान कई ऐसे विषयों को सम्मिलित करता है जो कि व्याख्या के बहुमार्गों की ओर प्रवृत्त है और जो हमारे दैनिक जीवन के अनुभव से जुड़े हैं। ठीक है, ए को आप यहाँ पर समझ करके चलेंगे। बी पढ़िए, इसमें ये कह रहा है, रीजन बता रहा है, सामाजिक विज्ञान स्वतंत्रता, विश्वास, परस्पर सम्मान एवं विविधता के सम्मान जैसे मानवीय मूल्यों के निर्माण करने और उन्हें पोषित करने की सैद्धांतिक ज़िम्मेदारी का भी वहन करता है। बिल्कुल सामाजिक विज्ञान जब आप पढ़ेंगे तो उसमें आप इन सब चीजों के बारे में जानेंगे, तो यानी कि आप लोगों का जो ए और आर दोनों है वो सही हो जाएँगे, इनके साथ में व्याख्या भी करेक्ट हो जाएगी, तो ए ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए।
एक समुदाय के दिए गए अनुभव के प्रयोग से इतिहास में निम्न में से कौन सा विषय पढ़ाया जा सकता है? इतिहास में पूछा गया है यहाँ पे ताजमहल की वास्तुशिल्पीय शैली, तुर्कों के युद्ध की तकनीक, भारत का विभाजन, शाहजहां की राजस्व व्यवस्था। तो यहाँ पे आप लोग को जो सबसे बढ़िया टॉपिक मिलेगा पढ़ाने के लिए वो मिलेगा क्या? भारत का विभाजन, यानी कि सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे, बस पाँच और बचे हैं। मान लीजिए कि सामाजिक विज्ञान एक शिक्षक विषय खनिज संसाधन पर एक रूबरिक का विकास करना चाहता है। निम्नलिखित में से कौन रूबरिक के निर्माण का एक भाग बनेगा? कौन बनेगा? प्रगति मापनी यानी कि रेटिंग स्केल, प्रदर्शन मानक, या फिर सामाजिक विज्ञान लक्ष्य, या फिर अधिगम प्रतिफल। तो यहाँ पे आप लोगों का जो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पे प्रगति मापनी यानी कि रेटिंग स्केल इसमें आ जाएगा। खनिज संसाधन के लिए बात कर रहा है ये, रेटिंग स्केल होता है। और इसके साथ में यहाँ पे आप लोगों के लिए प्रदर्शन मानक यानी कि परफॉर्मेंस क्राइटेरिया भी इसी में शामिल हो जाएगा। सामाजिक विज्ञान लक्ष्य इसमें शामिल नहीं होगा, कोई भी गोल नहीं होता है। अधिगम का प्रतिफल इसी में शामिल हो जाएगा, तो डी बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ए बी डी तीन ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है जो कि डी में दिए गए हैं, तो ऑप्शन आपका डी करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। यहाँ पे निम्नलिखित कथन दिए गए हैं, फिर से आप लोगों को असर्शन रीजन में दिया गया है, तो चलिए पढ़िए इसको। विभिन्न प्रकार के रूबरिक को एक एकल जाँच सूची में परिवर्तित किया जा सकता है। जब विद्यार्थी की संख्या अधिक हो तब उन्हें श्रेणीबद्ध करने की जाँच सूची एक सरल और तीव्र तरीका होती है। तो यहाँ पे आप लोगों का फिर से ऑप्शन जो ए और आर दोनों है वो सही हो जाएँगे और साथ में व्याख्या भी सही है, ये आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए, जब सामाजिक विज्ञान की एक शिक्षिका भारत में निम्न ज्ञान यानी कि लेस नोन स्वतंत्रता सेनानियों पर एक प्रश्नोत्तरी का संचालन करती है तब वह सम्मिलित है। कहाँ पे है? प्रमाणिक आकलन में, पारंपरिक आकलन में, नैदानिक आकलन में या फिर निर्माणात्मक आकलन में। ये लेस नोन की बात कर रहा है, निम्न ज्ञात की बात कर रहा है। यहाँ पे ऑप्शन जो करेक्ट होगा वो पारंपरिक आकलन हो जाएगा यानी कि ट्रेडिशनल असेसमेंट हो जाएगा, और साथ में यहाँ पे नैदानिक हो जाएगा यानी कि डायग्नोस्टिक असेसमेंट, दोनों इसमें शामिल हो जाएँगे। ऑप्शन जो होगा, सॉरी इसमें फॉर्मेटिव यानी कि जो निर्माणात्मक होते हैं, सी नहीं होगा, सी को आप लोग हटा देंगे, गलती से हो गया, ठीक है। डी बी एंड डी होगा जो कि दिया गया है डी ऑप्शन में। आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन से प्रश्न सामाजिक विज्ञान में मुख्यतः तथ्यों, आकृतियों, प्रक्रमों को पुनः स्मरण और याद करने की योग्यता का आकलन करते हैं?
एक विद्यालय जाति आधारित भारतीय समाज को समाप्त करने में किस प्रकार सहायता कर सकता है? ये तथ्यों की बात कर रहा है, आकृतियों की बात कर रहा है, प्रक्रमों का पुनः स्मरण कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए, ये तो नहीं होगा, एक को काट देंगे आप लोग। आगे कह रहा है कि संसद केंद्रीय कार्यकाल, कार्यपालिका जो होती है, किस प्रकार नियंत्रित करती है और इसे अधिक प्रभावशाली, सॉरी, वेरी सॉरी, हम्म, और इसे अधिक प्रभावशाली कैसे बनाया जा सकता है? तो इसमें भी तथ्य नहीं है, कोई भी आकृतियाँ नहीं है, तो इसको भी आप लोग क्या करेंगे, काट देंगे। बाकी के और भी देखते हैं नीचे, ठीक है। कितने देश आसियान का एक भाग है, उनके नाम लिखने हैं। तो ये देखिए यहाँ पे तथ्य आप लोगों को इकट्ठे करने पड़ेंगे, हो सकेगा तो आप लोग उनके मैप भी देखेंगे। तो यहाँ पे सी ए करेक्ट हो जाएगा। और इसके बाद में राजस्थान के ऐसे कुछ जिलों के नाम लिखने हैं जो अपनी सीमाएँ पाकिस्तान से साझा करनी है। तो यहाँ पे भी आप लोगों को तथ्य यानी डेटा इकट्ठा करना पड़ेगा, साथ में उनकी आकृतियाँ भी देखनी पड़ेंगी। तो यहाँ पे D C and D option correct हो जाएगा जो कि दिया गया है डी ऑप्शन में, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, नेक्स्ट ऑप्शन क्वेश्चन देखिए। आरटीई एक्ट 2009 के अनुसार मूल्यांकन प्रक्रम के विकास के लिए निम्नलिखित में से किस पर विचार किया जा सकता है? किस पर किया जा सकता है? क्रियाकलापों के द्वारा अधिगम को प्रोन्नत करना, अन्वेषण के लिए अवसर प्रदान करना, उपस्थिति में नियमितता का प्रबंध करना एवं भय, सदमे एवं चिंता से बच्चे को मुक्त करना। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन जो सही हो जाएगा आरटीई 2009 के अनुसार यहाँ पे हो जाएगा उपस्थिति में नियमितता का प्रबंध करना, यानी कि सी ऑप्शन करेक्ट है। और इसके बाद में इसके बाद में यहाँ पे ऑप्शन जो सही होगा भय, सदमे एवं चिंता से बच्चे को मुक्त करना, यानी कि डी ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। सी और डी करेक्ट है जो कि दिया गया है डी ऑप्शन में, ये आप लोगों का सही हो जाएगा। आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, लास्ट क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम प्रतिफल इस प्रश्न भारतीय संविधान की प्रस्तावना में शब्द समानता का क्या अर्थ है? इसमें मुख्य प्रतिबिंब होता है। क्या होता है इसमें? जानकारी एवं उसके स्रोतों का विश्लेषण एवं मूल्यांकन करना है। कारण एवं प्रभाव का आकलन कीजिए तथा कारण दीजिए। वर्गीकरण करना है, विषमता दर्शानी है, तुलना करनी है, बहिर्वेशन करना है, घटनाओं एवं उनके प्रभावों का पूर्वानुमान लगाना है। तो यहाँ पे आपका जो ऑप्शन सही हो जाएगा, समानता के लिए पूछा गया, इसका अर्थ पूछा गया है। तो यहाँ पे जानकारी एवं उनके स्रोतों का विश्लेषण एवं मूल्यांकन करना है। यहाँ पे ऑप्शन जो करेक्ट होगा वो ए हो जाएगा, ठीक है। ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है और ये हो चुका है आपका एक और पेपर कंप्लीट, यानी कि टोटल साठ क्वेश्चन यहाँ पे हो चुके हैं। इसी तरीके से कई पेपर हमने सॉल्व किए हैं, वो आप जाकर के चैनल पर देख सकते हैं। और सेशन कैसा लगा जरूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड्स को इसको शेयर जरूर करना, चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।